हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग। काफ़ी लोगों की मेरे पास क्वेरी आती है कि उनकी मैथ्स में कैलकुलेशन स्पीड बहुत कम है, ठीक है। एग्जाम में कैलकुलेटिव क्वेश्चंस आ गए, बिग मल्टीप्लिकेशन डिवीजन आ गए कि नहीं हम नहीं कर पाए, ठीक है, टाइम ज़्यादा लग गया क्वेश्चंस को सोल्व करने में। तो यहाँ पे मैं सारी चीज़ें आपको बताने वाला हूँ कि किस तरह से आपको कैलकुलेशन स्पीड अपनी इंप्रूव करनी है। छोटे छोटे स्टेप्स आप धीरे धीरे लोगे तो विद टाइम आपकी कैलकुलेशन स्पीड इंक्रीज होगी, लेकिन हमें पता होना चाहिए किस तरह से हम प्रैक्टिस करें कि जो एग्जाम में भी हमारे लिए फ्रूटफुल साबित हो और जो एग्जाम में लोग बहुत कम टाइम में क्वेश्चंस को सोल्व कर पाते हैं वो एक्चुअली में करते क्या हैं। सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा, ठीक है। तो वीडियो इंपॉर्टेंट है, लास्ट तक देख लेना, सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो जाएंगी। सबसे पहले अगर मैं बात करूँ कैलकुलेशन स्पीड की, दो तरह की स्पीड आपको चाहिए होती है क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के क्वेश्चन सोल्व करने के लिए। सबसे पहला होता है बेसिक कैलकुलेशन। जैसे अगर हमारे पास कोई भी क्वेश्चन है, आपने सोल्व करा फाइनली और आपको कहीं ना कहीं मल्टीप्लाई करना पड़ गया 15 इंटू में 285, राइट। और ये कोई एंड प्रोडक्ट नहीं है, इसके बाद भी आपको कुछ आगे यूज करना होगा। आपके पास क्वेश्चन बड़ा हुआ है, बीच में मिडल में कहीं ये कैलकुलेशन आ गई, मुझे सोल्व करनी पड़ गई, तो उसमें आपको बेसिक कैलकुलेशन करनी पड़ेगी। We don't have any other alternative. तो इस तरह की कैलकुलेशंस को कम टाइम में कैसे करना है, ठीक है, किस तरह से हमें डेली रूटीन रखना है वो हम देखेंगे। जैसे कई बार क्वेश्चन आ जाते हैं एग्जाम में कि आपको 586 डिवाइडेड बाय 23, अब ये डिवाइड करना है, तो इस तरह की कैलकुलेशन को कैसे इंप्रूव किया जाए, ठीक है, किस तरह से हम प्रैक्टिस करें डेली, ये चीज़ें सीखेंगे। एक अप्रॉक्सीमेशन वाला होता है कि ऑप्शन की मदद लेके अप्रॉक्सीमेट आंसर्स निकाल लेते हैं, और कुछ हमारे पास ट्रिक्स होती हैं कैलकुलेशन को शॉर्ट करने के लिए, जैसे डिजिटल सम हो गया हमारे पास, ठीक है, यूनिट डिजिट मेथड यूज कर लेते हैं, लास्ट टू डिजिट से कर लेते हैं, ठीक है, और भी बहुत सारे तरीके हैं, वो सारी चीज़ें। तो बेसिक कैलकुलेशन में हमारे पास ये तीन चीज़ें हो गई, और एक हमारे पास होता है कैलकुलेशन के लिए जो लॉजिक पे बेस्ड होता है कि हमने क्वेश्चन देखा, ठीक, अब जिन लोगों ने उस क्वेश्चन को पहले प्रैक्टिस कर रखा है तो उन्हें पता है इस क्वेश्चन को किस तरह से सोल्व करना, उनके दिमाग में लॉजिक क्लियर है इस क्वेश्चन के लिए, तो वो उस क्वेश्चन को डेफिनेटली आपसे पहले करेंगे उन लोगों से जो पहली बार उस क्वेश्चन को देख रहे होंगे। तो इसमें तो आपको क्या करना है, ये स्पीड आपकी तब बनेगी जब आप बेसिक कोर्स पूरा कर चुके होगे, उसके बाद उसकी मल्टीपल रिवीजन कर चुके होगे, मल्टीपल प्रैक्टिस कर चुके होगे। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं किसकी, क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने की। जितने ज़्यादा आप क्वेश्चंस प्रैक्टिस करोगे उतनी ज़्यादा आपकी कैलकुलेशन भी इंप्रूव होती रहती है, आपकी स्पीड इंक्रीज हो जाएगी, क्वेश्चन को करने का तरीका आपके दिमाग में सेट होगा, तो आप बाकी लोगों से कम टाइम में कर पाओगे। तो ये एक हमारे पास अलग डोमेन हो गया। अब मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे बेसिक कैलकुलेशन की, कि बेसिक कैलकुलेशन को कैसे इंप्रूव किया जाए, किस तरह से ट्रिक्स सीखी जाए, क्या क्या चीज़ें हम यूज कर सकते हैं एग्जाम में, क्या क्या चीज़ें यूज नहीं कर सकते। तो सबसे पहले कुछ चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। अगर हम SSC exams की बात करें या कोई और एग्जाम भी दे रहे हो आप, SSC CGL CHSL examination की तैयारी कर रहे हो, तो जो टेबल आपको याद होनी चाहिए, सबसे ज़्यादा काम पड़ेगा आपका 1 से लेकर 20 तक के टेबल का। तो ये तो बचपन में ही हम याद करते हैं, ये आपको याद होनी चाहिए। एक 22 के टेबल का काम पड़ेगा आपका मेंसुरेशन में, इसमें 11 और 2 में ब्रेक करके भी कर लेते हैं कई बार हम, लेकिन 22 का टेबल भी याद रखते हैं, आसानी होती है हमारे लिए करना। 36 का टेबल हम याद रखते हैं, मेंसुरेशन में काम आता है, ठीक है, और कई बार हमारा ट्रिग्नोमेट्री में भी 36 के टेबल का काम पड़ेगा, और एक बार आप चाहो तो पॉइंट सेवेंटी थ्री का टेबल भी याद कर सकते हो। नॉट वेरी रिकमेंडेड, बहुत ज़्यादा रिकमेंडेड नहीं है। इसका काम कब पड़ता है, जब हम हाइट एंड डिस्टेंस के क्वेश्चन cpo 2019 में कुछ आए थे, जिसमें क्या हो रखा था कि आपको कहीं ना कहीं ये वाला एंगल दे देंगे थर्टी डिग्री, आपको ये वाली लेंथ दे रखी थी से एट्टी फोर, आपसे पूछ लेंगे कि ये वाली लेंथ बता दो कितनी होगी, और ये पॉइंट में पूछ लेंगे। तो उस केस में क्या होता है, आप क्या करोगे, सोल्व करने के बाद ये वाली लेंथ निकलेगी आपकी एट्टी फोर रूट थ्री, तो रूट थ्री क्या होता है वन पॉइंट सेवन थ्री इंटू में एट्टी फोर करोगे। तो उस केस के लिए मैंने बताया कि सेवेंटी थ्री का टेबल याद कर लोगे तो थोड़ा आसान रह जाएगा, वरना बहुत ज़्यादा जरूरी नहीं है। जो मेन टेबल्स रिकमेंडेड हैं आपके, ये एक से लेके बीस तक के टेबल याद रखने हैं, बाईस का टेबल कर लेना और छत्तीस का टेबल कर लेना, ठीक है। बस इतने टेबल्स की जरूरत है, ऐसा नहीं है तीस तक टेबल याद करने, चालीस तक टेबल याद करने, नहीं, उसकी जरूरत नहीं है। याद है तो बहुत अच्छी बात है। square की बात करेंगे, एक से लेके चालीस तक का square याद होना चाहिए। एक से लेके चालीस तक का square अगर आपको याद है, आप सारे square निकाल सकते हो। आपको कहा जाएगा एक सौ पैंसठ का square क्या होगा, बहुत कम टाइम में निकालोगे, ट्रिक्स होती हैं इन्हें निकालने के square को। लेकिन बेसिक square अगर आपको एक सौ चालीस तक याद है तो बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। पचास के आसपास के square निकालना बहुत आसान होता है। जैसे कि अगर मुझसे कोई कहे कि सर सत्तावन का square बता दो, तो मैं देखते ही कह दूंगा सर ये पचास से कितना ज़्यादा है, ये सात ज़्यादा है, तो यहाँ पे आ जाएगा फोर्टी नाइन। और अगर हम बात करेंगे पच्चीस जमा सात करूंगा तो ये आ जाएगा बत्तीस। ये square की जो ट्रिक्स होती है उनमें मैंने ये चीज़ें समझा रखी हैं, आपको वीडियो दे दूंगा। square का बहुत ज़्यादा काम पड़ता है, लेकिन बेसिक आपको एक से चालीस तक के square याद होने चाहिए। अब याद करने के लिए आपको कुछ अलग से नहीं करना, मैं आपको यहाँ इसी में अलग से दे दूंगा इनका प्रिंट, उसे दो तीन बार रीड करोगे आपको याद हो जाएगा, ठीक। cube की बात करें, एक से लेकर तेईस तक के cube मैं रिकमेंड करता हूँ कि आप याद कर लो, ठीक है। जनरली एक से दस तक कहे जाते हैं, मैं एक से लेकर तेईस तक इसलिए रिकमेंड करता हूँ क्योंकि जब कंपाउंड इंटरेस्ट सिंपल इंटरेस्ट के क्वेश्चन हम सोल्व करते हैं, खासतौर पे कंपाउंड टेस्ट के क्वेश्चन में 22 का cube कई बार देखा जाता है, ठीक है, 21 का cube कई बार आता है, ठीक है, उसे देखते ही हमें पहचान हो जाती है यहाँ पे इंक्रीमेंट कितना हो रहा है, पाँच साल का, पाँच परसेंट का या कितना। तो एक से लेकर तेईस तक के आपको cube याद करने हैं। और पावर फोर की बात करूं, कई बार कंपाउंड टेस्ट के क्वेश्चन में ही पावर फोर का काम पड़ जाएगा। परसेंटेज के क्वेश्चन में भी कई बार चार साल के लिए पॉपुलेशन इंक्रीज सक्सेसिवली इंक्रीज हो रही होती है, वहां पे भी चार साल का काम पड़ सकता है। तो चार, अगर पावर फोर की बात करूँ, दो से लेकर सात तक की पावर फोर कर लेना, ठीक है। और यहाँ पे दस से लेके बारह, दस का तो पता ही होता है सबको, पावर फोर दस हज़ार हो जाएगी। ग्यारह की पावर फोर one four six four one, कई बार काम पड़ेगा कंपाउंड टेस्ट में। ऐसे ही बारह की पावर फोर, ये सारी आपको याद करनी है, ठीक है। अभी एक टेबल दे देता हूँ, उससे सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। और फिर मैं बताऊंगा भी आपको जो जिन लोगों को एक से लेकर बीस तक के टेबल्स याद नहीं है तो उन्हें टेबल कैसे याद करनी है, और प्रैक्टिस शीट भी दूंगा, सारी चीज़ें बताऊंगा आपको, ठीक है। यहाँ पे square लिखे हुए हैं एक से लेकर पचास तक के, एक से लेकर चालीस तक के आप square याद कर लो, चालीस के बाद के सारे निकल जाएंगे। क्या ट्रिक्स होती हैं उसकी वीडियो का लिंक दे दूंगा, कैसे करना है पता चल जाएगा। यहाँ पे सारे cube मेंशन है, ठीक है। तो एक से लेकर तेईस तक के आप cube याद कर लेना। चौबीस पच्चीस का नहीं भी करोगे फर्क नहीं पड़ता, पच्चीस का कर लो तो पच्चीस का भी ठीक है, चौबीस का छोड़ देना, ज़्यादा काम नहीं पड़ेगा। एक से लेकर तेईस तक के cube याद कर लेना।
और आगे मैं बढ़ता हूँ, यहाँ पे जो पावर फोर है ये मैंने इस टेबल में दे रखा है, आप एक दो बार रीड भी करोगे ना ये याद हो जाएगा, फिर क्वेश्चन देखोगे ना क्वेश्चन करने में बहुत ज़्यादा आसानी हो जाएगी आपको, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास क्या है, ये दस, ग्यारह और बारह, ये cube, ये तीन cube याद कर लेना आप जनरली, और ये एक से लेके यहाँ तक सात तक के याद कर लेना। Two four zero one number system में काफ़ी बार रिमाइंडर कंसेप्ट में ये नंबर दिखेगा आपको, तो वहाँ पे मदद मिलेगी इससे। और बाकी सारे cube सिंपल हैं, एक बार पावर फोर तक ये याद कर लेना, ठीक है। छोटी मोटी कैलकुलेशन कहीं क्वेश्चन में आ जाता है फाइव की पावर फोर करनी है तो उसमें सोचना नहीं चाहिए, हमें डायरेक्टली लिखना है कि ये सिक्स ट्वेंटी फाइव के बराबर हो जाएगी, ठीक। आगे बात करता हूँ, थोड़ा सा टाइम लगेगा, एक दिन में आधा घंटा दो आज का, काफ़ी चीज़ें आपकी इसमें ही कवर हो जाएंगी। ये वाली जो मैंने बताई ये बेसिक बेसिक चीज़ें हैं जो हमें पता होनी ही चाहिए एग्जाम में जाने के लिए, ठीक है, काफ़ी टाइम बच जाएगा। एक होते हैं हमारे पास पाइथागोरस ट्रिपलेट्स, राइट, ठीक है। जैसे अगर हम राइट एंगल ट्रायंगल की बात करते हैं तो ये 90 डिग्री एंगल है, अगर ये वाली साइड मेरे पास तीन है, ये वाली साइड मेरे पास चार है, पाइथागोरस थ्योरम लगाऊंगा मैं यहाँ पे, तो हमारे पास होता है ये वाली साइड का square प्लस ये वाली साइड का square अंडर रूट में ये वाली साइड होती है, और ये मेरे पास रूट पच्चीस और ये वैल्यू आ जाएगी पाँच। अब हमने यहाँ पे थ्री फोर फाइव को देखा, इसी तरह अगर मैं इसमें किसी नंबर से मल्टीप्लाई कर दूं, ये वाली साइड मैंने दो से मल्टीप्लाई कर दिया, ये छः हो गया, इसे दो से मल्टीप्लाई कर दिया आठ हो गया, इसे दो से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये मेरे पास हो जाएगा दस। ये भी पाइथागोरस ट्रिपलेट बनाते हैं। इसी तरह एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, डायरेक्टली तो नहीं आते, इनडायरेक्टली पाइथागोरस ट्रिपलेट पे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं ज्योमेट्री में। तो उसमें अगर हम देखेंगे कई बार आपको दे देगा वैल्यू, ये वाली वन पॉइंट फाइव दे दी आपको वैल्यू, ये वाली टू दे दी, आपसे पूछ लेगा ये वाली वैल्यू, या फिर ये वाली टू पॉइंट फाइव दे देगा, आपसे पूछेगा ये। तो ये क्या है मल्टीप्लीकेशन, यहाँ पे हमने टू से गुना करा था, यहाँ पे हाफ कर दिया, राइट। तो पाइथागोरस ट्रिपलेट्स ये आप याद कर लेना, ठीक है। तीन चार पाँच, पाँच बारह तेरह, सात चौदह पंद्रह, ये आपका परपेंडिकुलर, ठीक है, लंब, ये आधार बेस हो सकता है, ये आपका हाइपोटेनियस, सबसे बड़े वाली साइड हाइपोटेनियस, एक परपेंडिकुलर एक बेस, ठीक है। ये ऐसे लिखे हुए हैं जो इंपॉर्टेंट है, ये सारे के सारे आप यहाँ तक तो कर ही लेना, ठीक है। एग्जाम में डायरेक्टली काम पड़ेगा आपका इनका, इतने तो कर ही लेना, बाकी ये वाले भी एक बार रीड करके रखना, क्वेश्चन आएंगे तो डायरेक्टली कर पाओगे, टाइम बच जाएगा काफ़ी ज़्यादा, ठीक है। ट्रिपलेट्स के बहुत क्वेश्चन बनते हैं, तो ट्रिपलेट्स आपको पता होनी चाहिए ये, ठीक। बाकी कैलकुलेशन की जो ट्रिक्स की वीडियो है, एक मैंने वीडियो बना रखी है साढ़े तीन घंटे की, ठीक है। ये बेसिक कैलकुलेशन का पता है कि क्या क्या चीज़ें आपको याद होनी चाहिए जब आप कैलकुलेशन पे जा रहे हो, उससे पहले ये चीज़ें कवर करनी है जो मैंने अभी तक बताई। उसके बाद एक साढ़े तीन घंटे की वीडियो है जिसमें पचास से ज़्यादा कैलकुलेशन की ट्रिक्स मिल जाएंगी, जितना भी डिजिटल सम का कंसेप्ट है या फिर और भी जितनी चीज़ें हैं, ठीक है, वैदिक मैथ्स की जो ज़रूरत है हमें पढ़ने की, वो सारी चीज़ें उसमें करा रखी हैं। और साथ ही साथ अगर हम बात करें square का मैंने तरीका बता रखा है एक से लेकर हज़ार तक के कैसे याद करने, cube के जो जरूरत पड़ती है वो कैसे याद करने। तो ये वीडियो आप साढ़े तीन घंटे की देखोगे, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, जैसे मौका लगे बड़ा मजा आने वाला है इसमें, ठीक है। It will be fun video, वो वीडियो देखना, उसमें बहुत सारी चीज़ें आपको सीखने को मिलेगी, जो शॉर्ट ट्रिक्स होती हैं कैलकुलेशन करने के लिए वो आपको सारी चीज़ें समझ आएंगी। तो ये वीडियो इंपॉर्टेंट है। बाकी बेसिक ये सारी चीज़ें कर लिया आपने कवर, उसके बाद ये वीडियो देख ली, मैंने अभी इतना कहा आपको, ठीक है। एक दो दिन लगा के आप ये साढ़े तीन घंटे की वीडियो, इसमें थोड़ा टाइम लगेगा, ये काम आपको कंप्लीट करना है। उसके बाद का प्रोसेस क्या है कि अब डेली क्या करना है। इतना हमने काम कर लिया है, मुझे square याद हो गई, मुझे cube याद हो गए, टेबल्स याद हो गई। उसके बाद कैलकुलेशन के लिए दिन में कितना टाइम दें हम डेली। देखो cgl एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हो पाँच महीने से, chsl में भी आपके चार तीन महीने से ज़्यादा ही है, राइट। तो आप डेली का फिफ्टीन मिनट्स भी दोगे ना दो महीने तक, कैलकुलेशन स्पीड बहुत अच्छी हो जाएगी, आपको आगे तक भी दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। फिर क्वेश्चन, बेसिक क्वेश्चन प्रैक्टिस करते रहोगे, उसमें आपकी कैलकुलेशन रिवीजन होती रहेगी, ठीक है। तो पंद्रह मिनट देने हैं आपके और दो महीने तक दो। दिन का कोई भी टाइम फिक्स कर सकते हो कि कब आपको कैलकुलेशन करना चाहते हो उस टाइम कर ली। कभी बोर हो रहे हो बैठ के, चलो अब कैलकुलेशन करते हैं, ठीक है, मजा आने लगेगा। चार दिन बहुत ज़्यादा, तीन से चार दिन बहुत ज़्यादा बोरिंग लगेगा, लेकिन जैसे जैसे आप अच्छे होते रहोगे ना इसमें तो इट विल बी फन, बहुत मजा आने वाला है। अब उसके लिए प्रैक्टिस सेट भी मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ कि प्रैक्टिस सेट किस तरह के करने हैं आपको, किस तरह से प्रैक्टिस करनी है, किन चीज़ों की जरूरत पड़ेगी। जैसे कि सबसे पहले मेरे पास है मल्टीप्लीकेशन। मल्टीप्लीकेशन का काम बहुत पड़ेगा। मैंने छोटे छोटे टेबल्स, अब मैंने आपको टेबल याद करने को कहा है एक से लेके बीस तक के, ठीक है, बाईस का मैंने कहा था, उसमें पच्चीस का भी था, तो एक सौ ग्यारह से लेके पच्चीस तक का मैंने इसमें डाला है। अब जैसे पंद्रह का है, आपको पंद्रह को मल्टीप्लाई करना है, इससे कि क्या वैल्यू आएगी, आप कहोगे यहाँ पे पंद्रह हो जाएगा मेरे पास और यहाँ पे मेरे पास एक सौ पाँच हो जाएगा, ये वैल्यू आएगी सोल्व करने के बाद। ऐसे ही इससे मल्टीप्लाई, इससे मल्टीप्लाई, इससे मल्टीप्लाई। अब होगा क्या, जैसे यहाँ पे पंद्रह लिखा है ना, पंद्रह को अगर आप इतने नंबर से मल्टीप्लाई कर दोगे, जिन लोगों को पंद्रह का टेबल याद भी नहीं है ना वो याद हो जाएगा। जिन लोगों को, जैसे मेरे पास यहाँ पे बहुत सारे लोग होंगे जिन्हें उन्नीस का टेबल याद नहीं होगा, राइट, बहुत लोगों को दिक्कत होती है उन्नीस का टेबल याद करने में, जिन्होंने बचपन नहीं करा। तो आपने क्या करना है, उन्नीस का टेबल एक बार लिख लिया, ठीक है, ऐसे करके पूरा दस तक लिख लिया उन्नीस का टेबल। और उसके बाद आप क्या करोगे, अब लिखने के बाद एक बार रीड करा, फिर यहाँ पे आप कैलकुलेशन करोगे ना कि उन्नीस को इससे मल्टीप्लाई करना है, क्या वैल्यू आएगी। तो यहाँ पे स्टार्टिंग में दिक्कत आएगी, दो तीन कैलकुलेशन आप ऐसे कर चुके होगे प्रैक्टिस इसकी, तो उन्नीस का टेबल आपको ऑटोमेटिकली याद हो जाएगा। अगर आप बार बार रीड करते रहोगे ना उन्नीस का टेबल, तो ऐसे याद नहीं होगा, ऐसे दिक्कत करेगा। आपने क्या करा, एक दो बार रीड कर लिया पूरे टेबल को एक से लेकर दस तक मल्टीप्लीकेशन में उन्नीस के, उसके बाद क्या करा, इन नंबर्स को मल्टीप्लाई करके देखा, यहाँ पे वैल्यूज निकाली। अब दिक्कत क्या होती है, जब हम मैनुअली प्रैक्टिस कर रहे होते हैं कैलकुलेशन की, तो आपने पहले क्या करा, आप मल्टीप्लाई करोगे, फिर कैलकुलेटर से चेक करोगे सही है या नहीं है। उसके लिए मेरे पास सोल्यूशन है, मैंने आप लोगों के लिए शीट्स तैयार करी है। जैसे ये वाले पास मैंने पूरी टेबल दिखाई, तो इसमें कितनी कैलकुलेशन हो गई आपके पास, दस बारह नंबर यहाँ पे, आठ दस यहाँ पे, टोटल सौ के आसपास कैलकुलेशन हो गई यहाँ पे, सौ के आसपास मल्टीप्लीकेशन है। इनका सॉल्यूशन नेक्स्ट शीट में है। आपने क्या करा, इसका प्रिंट निकाला, इस पर सारी कैलकुलेशन की प्रैक्टिस कर ली, फिर नेक्स्ट शीट से इससे मिलान कर लिया कि आपकी कैलकुलेशन सही है या नहीं है। आपने ये देखना है कहाँ आप गलती कर रहे हो, तो जिस पर्टिकुलर नंबर के मल्टीप्लीकेशन में मल्टीप्लाई कर गलती कर रहे हो उसे एक दो बार रिवाइज कर लिया। क्या ये पॉइंट क्लियर है? तो छोटे छोटे पार्ट्स में आप ऐसे कर सकते हो। अब ऐसा क्या है कि यहाँ पे हम छोटे टेबल्स को कैसे करते हैं, देखो होता क्या है एग्जामिनेशन में, मान लो आपके पास मल्टीप्लीकेशन आ गया अड़तालीस इंटू में दो सौ सत्रह। अब इसे मल्टीप्लाई करने के लिए आप इसे चंक्स में ब्रेक कर सकते हो। जैसे मैं अड़तालीस को अगर ब्रेक करना चाहूँ तो मैं इसे सोलह इंटू तीन लिख सकता हूँ और इंटू टू वन सेवनटीन लिख सकता हूँ। तीन को दो सौ सत्रह से मल्टीप्लाई करना आसान है, उसके बाद सोलह का टेबल आपको याद है, इससे मल्टीप्लाई कर लो, तो इस तरह से ब्रेक कर सकते हैं। वो बात अलग है कभी केस फंस गया कि आपको उनतीस को मल्टीप्लाई करना पड़ गया दो सौ सत्रह से, तो आपको बेसिक से फिर मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। उनतीस में वैदिक मैथ्स का तरीका यूज कर सकते हो, large digit second large digit, और भी चीज़ें हैं बहुत सारी करने के लिए।
लेकिन ये आप इस तरह से लंबी कैलकुलेशन है, आप और यहाँ पे आपके पास ये forty eight into two one seven into में बाई चांस मुझे एक्चुअली में मल्टीप्लाई करना पड़ गया, जो कि एग्जाम में कभी करना पड़ेगा नहीं। तो यहाँ पे मेरे पास एक और नंबर दे दिया से सेवेंटी फाइव, तो हम क्या करेंगे, तो हम क्या करेंगे सेवेंटी फाइव को अगेन मैं ब्रेक कर सकता हूँ किसमें, थ्री इंटू ट्वेंटी फाइव में। ट्वेंटी फाइव का टेबल आसान होता है, तो यहाँ पे थ्री थ्री नौ, नौ को पहले इससे मल्टीप्लाई करूंगा, फिर जो वैल्यू आएगी उसे पच्चीस, उसे सोलह से गुना कर दूंगा, उसे पच्चीस से गुना कर दूंगा, मेरा आंसर आ जाएगा। ठीक है, चीज़ें समझ रहे हो कैसे ब्रेक कर करके हम कैलकुलेशन करते हैं, बैंकिंग में ये चीज़ सीखते हैं। अब हमारे पास आता है टू डिजिट मल्टीप्लिकेशन प्रैक्टिस। तो जैसे हमने यहाँ पे क्या करा था, यहाँ पे मैंने टेबल्स वाले लिए थे, ऐसे ही आप अलग अलग रैंडम डिजिट्स हैं, टू डिजिट्स के ऊपर होंगी, टू डिजिट्स के नीचे होंगी, इसकी प्रैक्टिस कर सकते हो। जो मैं प्रैक्टिस सेट आपको दे रहा हूँ ये पाँच छः दिन आपका आराम से चलेगा। ठीक है, सौ सौ कैलकुलेशन है, सौ उसमें थी सौ इसमें हो गई, इसके आंसर्स यहाँ पे मिल जाएंगे आपको। फिर मल्टीप्लिकेशन बेस हंड्रेड की इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि जैसे मैंने कहा मेरे पास एक पर्टिकुलर पॉपुलेशन है एक देश की, से अभी उसकी पॉपुलेशन है पचास लाख, ठीक है, नेक्स्ट ईयर उसने इंक्रीज करा, पॉपुलेशन इंक्रीज हो गई मेरी पंद्रह परसेंट से, उससे अगले साल मेरे पास पॉपुलेशन डिक्रीज कर गई किससे, से सत्रह परसेंट से। हमें बताना फाइनल पॉपुलेशन क्या होगी। ऐसे एक तो हम सक्सेसिव के लिए परसेंटेज जब चैप्टर पढ़ते हैं तो सक्सेसिव रेट निकाल लेते हैं कि ये पहले पंद्रह इंक्रीज हुआ फिर सत्रह डिक्रीज हुआ, तो फाइनली मेरे पास जो चेंज देखने को मिलेगा वो हो जाएगा मेरे पास माइनस टू प्लस, ठीक है, वो करते क्या है बेसिकली पॉजिटिव, फिर इसे ऐड करेंगे, इसमें माइनस सेवनटीन है, फिर हम क्या करेंगे प्लस फिफ्टीन इंटू में माइनस सेवनटीन डिवाइडेड बाई हंड्रेड। या तो हम इससे क्या करते हैं परसेंटेज चेंज निकाल लेते हैं। अगर एग्जैक्ट पूछी है तो हम क्या करते हैं, ये पचास है, इसमें पंद्रह परसेंट इंक्रीज कर रहे हैं तो एक सौ पंद्रह भाग सौ, और उसमें फिर हम सत्रह परसेंट डिक्रीज कर रहे हैं तो सौ में से सत्रह घटाए तिरासी भाग सौ, ये वैल्यू मेरे पास आ जाएगी पचास लाख की एल में है, इतनी नेट पॉपुलेशन होगी। तो कहीं ना कहीं आप देखोगे यहाँ पे मुझे एक सौ पंद्रह को गुना करना पड़ रहा है किससे, तिरासी से। ठीक है, इसके लिए तरीका भी होता है वैदिक मैथ्स का कम टाइम में सोल्व करने का, वो कैलकुलेशन वाली वीडियो में बताया। बाकी उसके प्रैक्टिस के लिए मैंने यहाँ पे सेट्स बना रखे हैं। ठीक है, इस तरह से आप अगेन सौ कैलकुलेशन की आप प्रैक्टिस यहाँ पे कर सकते हो। ठीक है, तो ये प्रैक्टिस कर ली, एक दिन में सारी सारी करने की जरूरत नहीं, एक दिन में आठ दस कर ली, एक लाइन ये वाली कर ली एक दिन में, अगले दिन ये वाली लाइन कर ली, दूसरे अगले दिन ये वाली, ऐसे कर सकते हो, वरना ऐसे क्रिस क्रॉस में चल सकते हो। ठीक है, जैसा आपको ठीक लगे। तो यही एक प्रैक्टिस सेट आपका पाँच छः दिन चलेगा। मैं, मेरे पास तो बहुत सारे प्रैक्टिस सेट्स हैं, लेकिन एक एक करके Telegram चैनल पे थोड़े थोड़े टाइम में आपको प्रोवाइड करता रहूँगा। ये मल्टीप्लीकेशन की बात करी हमने, ठीक है, बेस हंड्रेड के मल्टीप्लीकेशन की। इस तरह से अगर हम बात करें एडिशन का काम पड़ता है आपका डीआई के अंदर, ठीक है, तो अब मैंने क्या करा, एक टेबल बना दी। अब एडिशन क्या होता है, कई बार तो आपको इस तरीके से एडिशन करना पड़ेगा, कई बार इस तरीके से एडिशन करना पड़ेगा, तो दोनों तरीके से आप एडिशन कर सकते हो। यहाँ पे आप क्या करोगे, ये सारे नंबर्स हैं, इन्हें रोज ऐड करना, ये सारा ऐड कर लिया, ये ऐड कर लिया, ये ऐड कर लिया, ये ऐड कर लिया, ये सारे ऐड कर लिए। ठीक है, डीआई में आते हैं ना क्वेश्चंस की ये सारी संख्या इनका एवरेज बताना है क्या होगा, इस तरह का काम पड़ता है डीआई में। तो यहाँ पे ऐड कर लिया आपने, फिर इन सारी संख्याओं को ऐड कर लिया, फिर यहाँ पे ऐड कर लिया, तो आप एक सीट की ये प्रैक्टिस कर सकते हो। ठीक है, एक दिन में चार ये कर ली, फिर यहाँ से चार ये कर ली अगले दिन, फिर चार ये कर ली, ऐसे चार करके स्प्लिट कर सकते हो, तीन चार दिन तक चल जाएगी ये भी। इसके सॉल्यूशंस यहाँ पे हैं कि आपको कैलकुलेटर से वेरीफाई करने की जरूरत नहीं है, नेक्स्ट शीट में ही आप इसके सॉल्यूशंस देख लेना, आपका काम चल जाएगा, तो टाइम बच जाएगा। ठीक है, डिवीजन टू डिजिट का काम पड़ता है, आजकल बहुत क्वेश्चन पूछते हैं कि correct to one decimal place बताना है आपको आंसर क्या होगा, correct to two decimal place क्या होगा, ठीक है, नियरेस्ट टू एन इंटीजर बताना है डिवीजन करने के बाद, इस तरह के क्वेश्चन आते हैं। तो मैं यहाँ पे मैंने क्या करा है, यहाँ पे टू डिजिट के नंबर ले लिए, यहाँ पे थ्री डिजिट के नंबर है, इन्हें क्या करोगे आप डिवाइड करोगे और टू डेसिमल प्लेस तक आपको एग्जैक्ट आंसर बताना है। तो डिवीजन की अच्छी प्रैक्टिस यहाँ पे हो जाएगी, ठीक है। ये इनका सोल्यूशन मिल जाएगा साथ के साथ, कैलकुलेटर की जरूरत नहीं फिर से, ठीक है। तो ये पीडीएफ आपको Telegram चैनल पर प्रोवाइड कर दी जाएगी। ऐसी सब्ट्रैक्शन में दिक्कत आती है, सब्ट्रैक्शन की हम कम लोग प्रैक्टिस करते हैं, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, इस बड़े वाले नंबर में से छोटे वाले नंबर को सब्ट्रैक्ट करना है, उसका आंसर लिखना है यहाँ पे, ठीक है। और इसके सोल्यूशन की सीट यहाँ पे है। इसी तरह एडवांस सब्ट्रैक्शन में जब बड़े नंबर्स होंगे वो सब्ट्रैक्ट करने पड़ेंगे, तो ये शीट है, ये आप फॉलो कर सकते हो, ठीक है। तो ये सारी शीट्स मैंने आप लोगों के लिए बनाई हैं, ऐसे और भी बहुत सारे प्रैक्टिस सेट बना रखे हैं मैंने। ये एक फर्स्ट शीट है जो मैं आपको अभी प्रोवाइड कर दूंगा, और विद टाइम हर पाँच छः दिन के अंदर एक एक शीट आपको प्रोवाइड करता रहूँगा Telegram चैनल पे। मिक्स भी प्रैक्टिस कर सकते हो, अब मिक्स के लिए अभी मैंने बनाया नहीं है, वरना आप खुद बना सकते हो। जैसे हमने करा फिफ्टीन इंटू में one seven three two plus eighteen divided by six ले लिया, plus one seventy five divided by fifteen ले लिया, माइनस थ्री टू एट नाइन, इसकी वैल्यू क्या आएगी फाइनल में। तो ये छोटी छोटी कैलकुलेशन की प्रैक्टिस है, ऐसे कर सकते हो, धीरे धीरे इंप्रूव होती रहेगी आपकी कैलकुलेशन। तो ये सारी पीडीएफ्स जो आज मैंने बताया, इसकी पीडीएफ Telegram चैनल पे मिल जाएगी, और बाकी जल्द ही और भी पीडीएफ्स ऐसी मिलती रहेंगी चार पाँच दिन के गैप में आपको, ठीक है। और SSC CGL, CHSL, CPO के previous year के पेपर्स आपको Telegram चैनल पे मिलेंगे, वो आप फॉलो कर सकते हो। देखो कैलकुलेशन का एक सीधा फंडा है, जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करोगे उतने ज़्यादा आप बेहतर होते रहोगे, ठीक है। आप आज आपको लगता है आपके फ्रेंड की कैलकुलेशन स्पीड ज़्यादा है, आप टाइम दो, रोज़ का पंद्रह बीस मिनट निकालो, दो तीन महीने में आप उससे कहीं आगे निकल सकते हो अगर वो डेली प्रैक्टिस नहीं कर रहा, ठीक है। और एक बार आपकी प्रैक्टिस अच्छी हो गई, कैलकुलेशन एक बार बहुत अच्छी हो गई, तो वो काफ़ी टाइम तक आपके साथ रहती है, ठीक है, वो आपका साथ निभाती है। तो ये सारी चीज़ें थी कैलकुलेशन से रिलेटेड। आई होप इन चीज़ों को आप अच्छे से फॉलो करोगे और विद टाइम आपकी कैलकुलेशन स्पीड काफ़ी बेहतर हो जाएगी। आगे बढ़ता हूँ मैं, unacademy में मेरे बहुत सारे free क्लासेस अवेलेबल हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोफाइल कर लेंगे। 80 प्लस free क्लासेस आपको unacademy में मिलेगी। यूट्यूब पे भी मेरी 100 प्लस आवर्स का free कंटेंट अवेलेबल है क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का, वो आप फॉलो कर सकते हो, उससे अपनी तैयारी काफ़ी हद तक कर सकते हो, ठीक है। कुछ चैप्टर्स पूरे पूरे अलजेब्रा ज्योमेट्री सॉरी अलजेब्रा करा रखा है, trigonometry, number system, sets and indices, LCM, HCF, ठीक है। काफ़ी सारे चैप्टर्स मैंने करा रखे हैं, वो बिल्कुल बेसिक से कर सकते हो। प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। किसी भी competitive एग्जाम की तैयारी कर रहे हो आप unacademy से अपनी पूरी तैयारी कर सकते हो। रेफरल कोड लगा सकते हो आर बी टेन, जिससे कि सभी प्लान्स पे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाए, ठीक है। मेरी रेगुलर क्लासेस आती रहती हैं। बाकी मैं SSC exams के लिए क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड पढ़ाता हूँ। आप बाकी किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो unacademy से अपनी तैयारी कर सकते हो। SSC के लिए टॉप बैचेस आ रहे हैं, ठीक है। रिकॉर्डेड फॉर्म में भी सभी टीचर्स का कोर्स अवेलेबल है, वो भी आप ले सकते हो अगर आप लेना चाहो तो। और न्यू बैचेस भी स्टार्ट हो रहे हैं अभी, तो इनमें भी एनरोल करना चाहो तो इनमें से कोई बैच में एनरोल कर सकते हो। इकतीस दिसंबर से प्राइस हाइक हो जाएगा, तो एक दो दिन ही है आप लोगों के पास। रेफरल कोड आर बी टेन लगा देना, डिस्काउंट मिल जाएगा, वरना इकतीस दिसंबर के बाद भी जो भी होगा आप अपने हिसाब से चूज कर सकते हो, जैसे भी आपको तैयारी करनी है, ठीक है। हर तरह की तैयारी हो जाएगी, एक ही प्लान में सारी चीज़ें आपको unacademy के थ्रू मिल जाती हैं। तो दैट्स माई टाइम गाइस, इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। जल्दी मिलेंगे नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and जय हिंद।